नमस्कार, आप देख रहे हैं pds News, मैं हूं P.C saini. shahid subedar Prabhu singh की प्रथम पुण्यतिथि पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। जानकारी के लिए बता दें कि 6 अप्रैल 2022 को सूबेदार प्रभु सिंह शहीद हो गए थे। वीरांगना सुमन देवी तिरंगा लेकर शिविर स्थल पर पहुंची। उनके साथ सूबेदार प्रभु सिंह का पूरा परिवार साथ चला। रक्तदान शिविर का आयोजन सूबेदार प्रभु सिंह का जहां पर अंतिम संस्कार किया गया था उसी के पास किया गया। वीरांगना सुमन देवी ने shahid subedar Prabhu singh की तस्वीर के आगे दीप प्रज्वलित कर पुष्प चढ़ाकर उनको श्रद्धांजलि दी। उनके साथ उनकी बेटी व बेटा भी रहे। शहीद के भाई हवा सिंह व उनके पूरे परिवार ने शहीद सूबेदार को पुष्प अर्पित करके श्रद्धांजलि दी। श्री माधोपुर के पूर्व विधायक झाबर सिंह खर्रा, अजीतगढ़ पंचायत समिति प्रधान एडवोकेट शंकरलाल यादव, बीजेपी थोई झाड़ली मंडल अध्यक्ष व कल्याणपुरा sarpanch Pawan Kumar Sai, ex army man Vikas Kherwa, Geetanjali hospital Ajitgarh के सीईओ डॉक्टर मंगल यादव, क्रमजीत खैरवा के साथ साथ सैकड़ों लोगों ने shahid subedar Prabhu singh को पुष्प अर्पित करके श्रद्धांजलि दी। आए हुए क्षेत्र के नेताओं ने शहीद परिवार का आत्म मनोबल बढ़ाया। शिविर में कुल 220 यूनिट रक्त एकत्रित हुआ। जानकारी के लिए बता दें कि 6 अप्रैल 2022 को सूबेदार प्रभु सिंह शहीद हो गए थे। शहीद के सम्मान में 12 किलोमीटर तक तिरंगा यात्रा निकाली गई थी। सैन्य सम्मान से हुई थी सूबेदार प्रभु सिंह की अंत्येष्टि। अंतिम दर्शन करने के लिए गांव की महिलाएं भी उमड़ गई थी। सिक्किम में पहाड़ों में तैनात श्री माधोपुर के लाडले सूबेदार प्रभु सिंह का ड्यूटी के दौरान ऑक्सीजन की कमी के चलते हृदय गति रुकने से निधन हो गया था। उनका पार्थिव देह अजीतगढ़ पुलिस थाने में पहुंचा था। वहां से 12 किलोमीटर तक तिरंगा यात्रा निकालकर पार्थिव देह को कल्याणपुरा थोई के पैतृक गांव बामरडा जोड़ा लाया गया, जहां देशभक्ति के नारों के बीच सैन्य सम्मान के साथ अंत्येष्टि की गई थी। यहां इनके पुत्र अजय ने मुखाग्नि दी थी। इससे पूर्व 14 जाट रेजिमेंट की टुकड़ी ने गार्ड ऑफ ऑनर दिया था। बता दें कि 6 अप्रैल 2022 को शाम सवा छह बजे सूबेदार प्रभु सिंह का ड्यूटी के दौरान हृदय गति रुकने से निधन हो गया था।
सूबेदार प्रभु सिंह उन्नीस में 14 जाट रेजिमेंट में भर्ती हुए थे और प्रमोशन होने के बाद सूबेदार बने थे। कल्याणपुरा सरपंच पवन कुमार साई और झालडी सरपंच दोनों ने एक ही बेड पर लेटकर रक्तदान दिया। दोनों अलग अलग पार्टी से हैं। महिलाओं ने भी रक्तदान शिविर में बढ़ चढ़कर भाग लिया और रक्तदान के महत्व को परिभाषित किया। शहीद सूबेदार प्रभु सिंह के बेटे ने भी रक्तदान किया। आए हुए राजनेताओं ने, गणमान्य लोगों ने रक्तदान करने वाले युवाओं का मनोबल बढ़ाया। महिलाओं की भागीदारी भी रक्तदान शिविर में देखने को मिली। गीतांजलि हॉस्पिटल के सीईओ डॉक्टर मंगल यादव भी रक्तदान शिविर में उपस्थित रहे। रक्तदान करने वाले युवाओं का मनोबल बढ़ाया। शहीद सूबेदार का पूरा परिवार हम आपको दिखा रहे हैं इस समय स्क्रीन के ऊपर। उनकी बेटी, उनके बे, बेटा, भाई, वीरांगना सुमन देवी, पूरा परिवार उनका यहाँ पर पूरे रक्तदान शिविर में रक्तदान स्थल पर ही मौजूद रहा। उनकी माँ भी रही यहीं पर उपस्थित और ये उनका पूरा परिवार है जो इस समय आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो उनकी पहले पुण्यतिथि के ऊपर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया था। विकास खेरवा जो कि एक्स आर्मी मैन है, उन्होंने मॉनिटरिंग की थी इस रक्तदान शिविर की। उनका प्रयास था पुण्य तिथि के ऊपर, उनकी प्रथम पुण्यतिथि के ऊपर उनके घर के सामने ही उनका अंतिम संस्कार किया गया था। उसी स्थल पर टेंट लगाकर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें 220 यूनिट रक्तदान संग्रहित हुआ। उनका परिवार, उनके आसपास के लोग इस रक्तदान शिविर में पूरे दिन यहाँ पर रहे। और हम बात करें इस परिवार की तो बहुत ही आत्मबल रखता है। भूमिका क्या रही पूरे रक्तदान शिविर?
मैं बात करता हूँ शहादत दिवस की। 6 अप्रैल 2022 को सूबेदार प्रभु सिंह मेरे अंकल सिक्किम बॉर्डर पर, चाइना बॉर्डर की लास्ट चोटी पर शहीद हो गए थे। उनकी सूचना हमें 6 अप्रैल को मिल गई थी, लेकिन दुर्गम रास्ता होने की वजह से वहाँ प्लान किया, मेरे को सूचना मिली, मैंने कोऑर्डिनेट करने की कोशिश की, यूनिट से बात की कि भाई जब ऐसी घटना हो जाती तो परिवार का सब्र ख़त्म हो जाता है और पार्थिव देह जल्दी से जल्दी घर पहुँचे। वहाँ पर दुर्गम रास्ता होने से, मौसम ख़राब होने से उनकी बॉडी को एयरलिफ्ट नहीं किया गया। तो जब मौसम ख़राब हो जाता तो सेना के हेलीकॉप्टर्स नहीं उड़ पाते। जवानों ने कंधे पर पार्थिव देह को दो दिन तक वो चले। उसके बाद में हमने एयरलिफ्ट किया। एयरलिफ्ट के बाद में 9 अप्रैल, चार दिन इंतज़ार करने के बाद में हमें पार्थिव देह की प्राप्ति हुई।
हमने प्लान थाना अजीतगढ़ से प्लान किया तिरंगा रैली से, जिसका इतने भाव, इतनी ज़्यादा संख्या में शहीद को श्रद्धांजलि देने के लिए एक उसका एक छोर अजीतगढ़ में था, दूसरा छोर बामलडा जोड़ा में। शहीद की पत्नी वीरांगना हमारी आंटी जी बामलडा जोड़ा से पार्थिव देह की पिछले साल उन्होंने अगुवाई की और मैं सैल्यूट करता हूँ उनको। उन्होंने तिरंगा लेते हुए और भारत माँ के जयकारे लगाते हुए पूरे टोली के साथ में अगुवाई की और बिना आँख में और बहुत बड़ा सीने पर अपना पत्थर रखकर बिना आँख में आँसू लिए और उनके मन में और सबके मन में यही होता है कि शहीद कभी मरता नहीं है, शहीद हमेशा अमर रहता है। तो उनको कभी ये नहीं लगा कि हमारे अंकल इस दुनिया और संसार को छोड़ के चले गए, क्योंकि वो शहीद हुए हैं। उसके साथ में हज़ारों लोगों की संख्या में अंत्येष्टि हुई और एक साल बाद में जब ये पर्व मनाने का मौका आया तो ये बड़ा उत्साह कारण होता है। जब मैं व्यक्तिगत बात करूँ, मुझे एक तारीख अप्रैल को विदेश में जाना था, मैंने अपनी टिकट्स कैंसिल करवाई और हर इंसान का जन्मदिन होता है तो ऐसे शहीद का जो पर्व होता है, जो पुण्यतिथि होती है, वो जन्मदिवस के रूप में मनाई जाती है। आप सब लोग युवा आजकल जन्मदिन मनाते हैं, लोग इकट्ठे होते हैं, प्रोग्राम्स करते हैं, तो ऐसे शहीद का कभी मृत्यु नहीं होती, वो हमेशा अमर होते। तो उनका जन्मदिन ही मैं मान रहा हूँ। यहाँ पर इतनी भारी संख्या में लोग आए और हम यहाँ बहुत हँसी खुशी, जैसे मैं मेरी बात करूँ, मैं सुबह चार बजे उठ गया और जयपुर से निकला और यहाँ क्या मैनेजमेंट करना है पूरे मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और मीडिया को मैं धन्यवाद करता हूँ, मीडिया से बार बार फ़ोन आ रहा है कि कितने बजे आना है, कितने बजे से प्रोग्राम है। और आज मैं धन्यवाद करता हूँ उन वीर महिलाओं को जो गाँव में एक धारणा बनी होती है कि ब्लड देने से कमज़ोरी हो जाती है, बल्कि ऐसा नहीं है। ब्लड देने से कैंसर की बीमारी नहीं होती और अपना ब्लड नया भी बन जाता है। लेकिन अभी भी अपने समाज में उतनी जागरूकता नहीं आई और वो मीर वीर महिलाओं को मैं धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने बढ़ चढ़ के यहाँ हिस्सा लिया। और मैं ये मानता हूँ कि जितनी यहाँ पुरुषों की भागीदारी थी उतनी ही महिलाओं की भागीदारी थी। और मैं इंतज़ार करूँगा इस अगले साल इस पर्व का, जिसमें हम इसको बहुत बेहतर बनाने की कोशिश की। सैकड़ों की संख्या में यहाँ ब्लड का डोनेट हुआ। अब यहाँ पूरा किसान परिवार के लोग हैं जो अपना काम छोड़कर महिलाएँ और सब लोग आए और वीरांगना ने तिरंगा को लेते हुए कदमों से आगे जब मैं उनसे मिला तो वो बहुत पत्थर दिल रखते, मन ज़रूर मायूस था क्योंकि इस चीज़ को कभी नकारा नहीं जा सकता। परिवार में एक आदमी चला जाता तो उसकी कभी भी पूर्ति नहीं होती, हम कभी उसको देख नहीं पाते। और ये तो बात शहीद की थी, इसलिए उन्होंने बहुत हिम्मत करके तिरंगा आगे करते हुए रैली की अगुवाई की और उन्होंने अपने शहीद पति को श्रद्धांजलि दी और हमें भी देखकर बहुत प्राउड फील हुआ। आसपास के सब लोग आए और इस भूमि को मैं नमन करता हूँ। और जब भी अगले साल तक हम ये कोशिश करेंगे कि यहाँ पर उनका बहुत अच्छा भव्य स्मारक और स्टेचू हम बना लेंगे और अगली संक, अगली बार इसकी तैयारी हम बहुत पहले से ही ज़ोरों शोरों से करते थे, करेंगे। और इतने ही शब्द में कहकर जय हिंद, जय भारत।
तो पंचायत में शहीद सूबेदार जी की प्रथम पुण्यतिथि पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। आयोजन को लेकर आपके क्या विचार हैं?
आज मेजर subedar Prabhu singh जी की पहली पुण्यतिथि पर शहीद परिजनों द्वारा, हमारे आसपास के युवा साथियों द्वारा और डॉक्टर मंगल जी की टीम, दुसाद ब्लड बैंक चोमू और हमारे स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने मिलकर शहीद की शहादत को श्रद्धांजलि देने के उद्देश्य से आज ये श्रद्धांजलि का जो कार्यक्रम आयोजित किया गया, मैं पुनः शहीद सूबेदार मेजर प्रभु सिंह जी को अपनी श्रद्धांजलि देता हूँ और ईश्वर से कामना करता हूँ कि ईश्वर उनकी आत्मा जहाँ कहीं भी है उनको शांति प्रदान करें और घर वालों को इस आघात को सहने की शक्ति प्रदान करें। साथ ही आज के इस कार्यक्रम में जिस प्रकार युवाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इस पहली पुण्यतिथि को वास्तव में शहादत की पुण्यतिथि का जो सम्मान होता है वो यहाँ के युवाओं ने साबित किया है। 220 ब्लड यूनिट आज इकट्ठा हुई हैं। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा मातृशक्ति का कि इस ग्रामीण अंचल में आज पहली बार 25 से अधिक महिलाओं ने, माता बहनों ने रक्तदान करके एक प्रेरणा का जो कार्य किया है, मैं मातृशक्ति को नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। आपके माध्यम से ये निवेदन करना चाहूँगा कि जिस प्रकार आज हमारी माताओं बहनों ने रक्तदान किया है, आसपास के सभी महिलाओं को इस डर को अपने दिमाग से निकालना चाहिए कि रक्तदान करने से शरीर में किसी प्रकार की कोई हानि होती है। उल्टा आप रक्तदान करके किसी का जीवन बचाने का बड़ा पुण्य का काम कर सकते हो। और जिन युवाओं ने आज रक्तदान किया, मैं उनको भी धन्यवाद देना चाहूँगा कि सामाजिक सरोकार के कामों में वो हमेशा बढ़ चढ़कर अपना योगदान दें, चाहे शहीदों के सम्मान की बात हो, चाहे दूसरे सामाजिक कार्यक्रम हो, हमें समाज में अच्छाई के कामों में बढ़ चढ़कर सहयोग करना चाहिए। और समाज में आवश्यक जो बुराइयां हैं, चाहे धूम्रपान हो, चाहे और भी किसी प्रकार की युवाओं में होने वाली कोई कुरीतियाँ हैं, मैं आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से ये निवेदन करना चाहूँगा कि हमें इन बुराइयों से बचने की कोशिश करनी चाहिए। और आज आपने आपके चैनल के माध्यम से जिस प्रकार शहीद प्रभु सिंह जी की पुण्यतिथि पर आपने कवरेज किया, उसके लिए मैं ग्राम पंचायत कल्याणपुरा की तरफ से आए हुए सभी मेहमानों का, हमारे यहाँ आज के कार्यक्रम में राजनीतिक रूप से भी काफ़ी लोग बाग शामिल हुए, सामाजिक कार्यकर्ता भी शामिल हुए। इस आयोजन में पूर्व सैनिकों का हमारे पूर्व विधायक जाबर सिंह जी खर्रा ने माला पहनाकर सभी सैनिकों का सम्मान किया, उनका भी मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। हमारे यहाँ बड़ी संख्या में शिक्षक वर्ग भी इस कार्यक्रम में दिन भर डटे रहे, उनका भी मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस कार्यक्रम में आए हुए सभी मेहमानों का, आयोजकों का, ग्रामीण इलाके के सभी अड़ोसियों का, पड़ोसियों का, दूसरी पंचायत से आए हुए सभी सहयोग करने वालों का मैं आभार व्यक्त करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
shahid subedar Prabhu singh का छोटा भाई हवाई सिंह बोल रहा हूँ। छः अप्रैल 2022 को सिक्किम बॉर्डर पर पेट्रोलिंग गश्त करते हुए शहीद हो गए। शाम को सवा छः अप्रैल को शाम को सवा छः बजे मेरे पास सीओ साहब का कॉल आया। उसने मेरे को सारी बातें बताई। मैंने बिगर किसी घर वाले को बताए हुए रात को इधर उधर करके रात गुजारी। दूसरे रोज़ चारों तरफ से खबरें फैलने लगी। सभी घर वालों को मालूम चल गया। उसके बाद चार रोज़ बाद डेड पार्थिव देह हमारे पास पहुंची। चार रोज़ किसी तरीके से गुजारे, वो हमारे को मालूम है। उसके बाद 6 अप्रैल 2023 को शहीद सूबेदार प्रभु सिंह की प्रथम पुण्यतिथि पर आज एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें काफ़ी युवाओं ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया। उसमें सहयोग जाबर सिंह जी खर्रा, हमारे ग्राम पंचायत के सरपंच श्री पवन कुमार जी साई, झाड़ली के सरपंच राम अवतार जी शेखावत, काफ़ी बड़े बड़े लोगों ने हमारा मार्गदर्शन किया और काफ़ी युवाओं ने बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया। इसलिए आज प्रथम पुण्यतिथि पर 220 यूनिट का 220 यूनिट ब्लड एकत्रित हुआ। अगली बार जैसे ही हमारे को द्वितीय पुण्यतिथि पर मौका मिलेगा, हम उससे भी बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। जय हिंद, जय भारत।